India में दो सबसे बड़े Stock market Index हैं, Nifty500 और BSE 500, जो ढेरों इंडेक्स फंड्स और ETF के लिए एक बेंचमार्क का काम करते हैं। पर इन्वेस्टर्स के लिए हमेशा से एक कंफ्यूजन रहा है कि आखिर Nifty500 और BSE 500 Index में से कौन सा बेस्ट है और कौन देता है अधिक रिटर्न्स और शानदार diversification. तो इस वीडियो को देखने के बाद आप ये समझ जाएंगे कि इन दोनों हैवी वेट इंडेक्सेस में से आपको कहां पर इन्वेस्ट करना चाहिए। और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा वो best ETF जो Nifty500 और BSE 500 के स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं। जैसा कि आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा कि अगर निफ्टी या BSE 500 की बात की जाए तब इन दोनों इंडेक्सेस में कुल 500 स्टॉक्स रहते हैं। पर जहां Nifty500 में एनएसई यानी National Stock Exchange पर लिस्टेड स्टॉक्स आते हैं, वहीं पर BSE 500 में Bombay Stock Exchange पर लिस्टेड वाले स्टॉक्स आते हैं। तो क्या ये 500 स्टॉक्स अलग-अलग हैं या फिर सेम ही हैं, उनके बारे में हम अभी समझेंगे। पर उससे पहले ये समझें कि चाहे वह निफ्टी हो या फिर BSE 500, पर ये दोनों एक प्रकार से मल्टी कैप या फिर यूं कहें फ्लेक्सी कैप इंडेक्स हैं, जहां पर आपको मिलते हैं लार्ज कैप्स, मिड कैप्स और स्मॉल कैप्स भी। है ना शानदार? अब देखिए, आपने कुछ मशहूर फ्लेक्सी कैप म्यूचुअल फंड्स के बारे में तो सुना ही होगा, जैसे पराग पारिख फ्लेक्सी कैप या फिर क्वांट फ्लेक्सी कैप। पर अगर ETF को देखा जाए तब बाजार में फ्लेक्सी कैप नाम से कोई भी ETF मौजूद नहीं है। पर ये Nifty500 और ये BSE 500 Index ऐसे हैं कि इन्हें एक प्रकार से फ्लेक्सी कैप कहा जा सकता है। फिर से नोट करें, कहा जा सकता है, जिसका फायदा है शानदार diversification और कम वॉलेटिलिटी। तो आइए सबसे पहले समझें इन दोनों इंडेक्स के बीच कुछ जरूरी अंतरों को, जिसको जानने से आपको अपने इन्वेस्टमेंट में काफी हेल्प मिलेगी। तो जैसा मैंने आपको पहले बताया कि Nifty500 एनएसई और वहीं BSE 500 BSE exchange पर लिस्टेड है, पर यहीं पर आता है एक ट्विस्ट। अगर आप देखेंगे तो रफली एनएसई पर तकरीबन 1300 के आसपास स्टॉक्स लिस्टेड हैं, पर BSE पर यही संख्या हो जाती है 5200 से ऊपर। तो इस चीज से हमारा क्या फायदा है? आप इसे ऐसे समझें कि जब हम आगे इन इंडेक्स के स्टॉक सिलेक्शन क्राइटेरिया की बात करेंगे तब स्टॉक्स को चुनने के लिए BSE के पास में खास तौर से अधिक ऑप्शंस मौजूद हैं। देखिए, अगर आप Stock market में ट्रेड या फिर इन्वेस्ट करते हैं तो आप जानते ही होंगे कि अधिकतर स्मॉल कैप्स ऐसे होते हैं जो केवल BSE पर ही लिस्टेड होते हैं और वह एनएसई पर नहीं होते। इसका मतलब यह है कि BSE Index एक स्मॉल कैप हैवी इंडेक्स है, पर यह नेगेटिव नहीं है क्योंकि यहां पर सबसे ऊपर के कुल 500 स्टॉक्स ही सेलेक्ट किए जाते हैं। अगर हम शॉर्ट में सिलेक्शन क्राइटेरिया की बात करें तब एनएसई 500 के स्टॉक्स को सेलेक्ट करने के लिए free float market capitalisation method का इस्तेमाल किया जाता है, जिसके बारे में मैं अपनी पुरानी कुछ वीडियोस में आपको पहले ही समझा चुका हूं। पर वहीं BSE 500 में मार्केट कैप के अलावा भी स्टॉक की लिक्विडिटी और ट्रेडिंग फ्रीक्वेंसी को भी देखा जाता है। अब BSE में ये एक्स्ट्रा लेयर ऑफ सेफ्टी इसलिए है क्योंकि एनएसई इंडेक्स अपने हाई लिक्विडिटी स्टॉक्स के लिए मशहूर है, पर चूंकि BSE में काफी सारे स्मॉल कैप इलिक्विड वाली कंपनियां भी होती हैं, इसलिए उनमें से best of the best select करने के लिए ट्रेडिंग वॉल्यूम और नंबर ऑफ ट्रेडिंग डेज को भी देखा जाता है। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि BSE 500 में स्मॉल कैप्स अधिक हो सकते हैं। तो आपको क्या लगता है, Nifty 500 और BSE 500 में से किसके रिटर्न्स अधिक हो सकते हैं? इसका जो रिजल्ट होगा वह आपके लिए काफी शॉकिंग होगा, क्योंकि मैं आपको इन दोनों इंडेक्स के लॉन्ग टर्म चार्ट के साथ में आपको इसका रिजल्ट दिखलाऊंगा। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। अब आता है एक बहुत ही जरूरी फैक्टर, वो है ट्रैकिंग एरर, जिसके ऊपर मैं एक डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। देखिए, ट्रैकिंग एरर जितना अधिक होगा उतना अधिक इंडेक्स और ETF के रिटर्न के बीच में डेविएशन बढ़ेगा, और ये वैल्यू कम से कम ही हो तो फिर अच्छा है। अब दोनों इंडेक्स पर बेस्ड ETF के ट्रैकिंग एरर कम ही है, पर अगर इन दोनों को भी कंपेयर करें तब एनएसई 500 का ट्रैकिंग एरर दोनों में सबसे कम है। BSE 500 के अधिक ट्रैकिंग एरर का कारण है अधिक स्मॉल कैप का वेटेज। अब आइए Nifty 500 और BSE 500 के लॉन्ग टर्म रिटर्न्स को कंपेयर करते हैं और देखते हैं कि इन दोनों ने लॉन्ग टर्म में कैसे रिटर्न्स दिए हैं। तो जैसा मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये रिजल्ट आपके लिए थोड़ा सा शॉकिंग होगा, क्योंकि Nifty 500 और BSE 500 के long term returns almost same जैसे ही हैं। जी हाँ, अब आप यहाँ पर इनका लॉन्ग टर्म का वीकली चार्ट देखें, जहां पर ये ऑरेंज वाली लाइन Nifty 500 और ये ब्लू वाली लाइन है BSE 500 की। अब 2010 से लेकर के अभी तक का डेटा देखिए, आपको क्या लग रहा है, किसका रिटर्न अधिक है? मुझे तो ये पूरा चार्ट पर ही ओवरलैप दिख रहा है, मतलब लगभग सेम टू सेम रिजल्ट। चलिए अधिक क्लैरिटी के लिए आपको शॉर्ट टर्म का डेली चार्ट भी दिखाता हूं, और यहां भी आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट सिमिलर ही रिटर्न्स हैं, पर अगर बहुत ही क्लोजली देखा जाए तब हाँ, BSE 500 का रिटर्न परसेंटेज थोड़ा सा कहीं कहीं अधिक दिख रहा है एनएसई 500 के कंपैरिजन में। पर अभी हम आगे देखेंगे कि इन दोनों इंडेक्सेस पर बेस्ड ETF के रिटर्न्स कैसे आते हैं। अब आइए समझते हैं कि Nifty 500 और BSE 500 ETF में सेक्टर एलोकेशन कैसा होता है। अब ये टेबल देखें, यहाँ पर जो कैटेगरी ली गई है वह है जायंट कैप, यानी सुपर लार्ज कैप्स या फिर हैवी वेट्स, जैसे कि RIL, TCS, HDFC जैसे स्टॉक्स। तो आप यहाँ पर इस टेबल में देखिए, Nifty 500 ETF में 58.9% हैवी वेट्स हैं, वहीं पर BSE 500 ETF में 59.29 हैवी वेट्स हैं। अब अगर हम इस एलोकेशन को मेन इंडेक्स से कंपेयर करें तब Nifty 500 Index में मैक्सिमम 67.7% हैवी वेट्स हो सकते हैं, पर इस ETF ने अपने इंडेक्स से थोड़े से कम ही हैवी वेट्स रखे हैं। वहीं पर BSE 500 ETF ने अपने कैटेगरी से अधिक हैवी वेट रखे हैं। देखिए, ये सब एलोकेशन बाजार को देखते हुए किया जा सकता है। फिर आते हैं लार्ज कैप स्टॉक्स जो निफ्टी 50 के बाद के होते हैं। तो Nifty 500 में ये परसेंटेज है 19.7, वहीं BSE 500 में ये है 19.8, यानी ऑलमोस्ट सिमिलर। फिर मिड कैप भी ऑलमोस्ट सिमिलर ही है और स्मॉल कैप भी लगभग बराबर ही है, करीब करीब ढाई परसेंट के आसपास। पर अगर आप इंडेक्स को देखें तब BSE 500 में देखिए कि मिड और स्मॉल कैप की परसेंटेज अधिक है एनएसई 500 से। मैंने इन दोनों इंडेक्सेस के स्टॉक भी चेक किए तो पाए कि ऑलमोस्ट 97% स्टॉक्स सेम है, पर हाँ इनका वेट परसेंटेज अलग अलग है, पर फिर भी आप देखेंगे तो रिटर्न्स ऑलमोस्ट सेम ही हो रहे हैं। अब आते हैं रिटर्न्स के ऊपर और जानते हैं कि किस ETF ने अधिक रिटर्न्स दिए हैं। तो जिन best ETF to invest के बारे में हम बात करने वाले हैं, जिन्हें हम एक तरह से फ्लेक्सी कैप कैटेगरी में भी रख सकते हैं, वो है Motilal Oswal Nifty 500 ETF और ICICI Prudential S&P BSE 500 etf। अब इन दोनों के रिटर्न्स कंपेयर करते हैं और साथ ही साथ में इंडेक्स और फ्लेक्सी कैप इंडेक्स का भी एवरेज रिटर्न साथ में कंपेयर करके देखते हैं। तो अब देखिए, अगर छह महीने के रिटर्न्स की बात करें तब Nifty 500 ETF ने 24.6, तो वहीं BSE 500 ETF ने दिए हैं 24.2% के रिटर्न्स, यानी लगभग लगभग सेम। अब अगर छह महीनों के फ्लेक्सी कैप कैटेगरी का एवरेज रिटर्न देखा जाए तब वह निकल करके आता है 23.7%। इसका मतलब Nifty 500 और BSE 500 के returns average flexi cap category से थोड़े से अधिक हैं। अब चूंकि Motilal Oswal Nifty 500 नया ETF है, इसलिए इसका एक साल का डेटा तो नहीं है, पर अगर Nifty 500 Index का रिटर्न देखेंगे तब वह आता है 40% के आसपास। अब आप ICICI prudential BSE 500 ETF का एक साल का रिटर्न देखें तब वह आ रहा है 39.7, यानी करीब करीब सेम सेम। पांच साल में Nifty 500 का रिटर्न्स है 17.5, वहीं BSE 500 ETF का रिटर्न है 17.7 और ये भी सेम है। अब अगर फ्लेक्सी कैप कैटेगरी की बात करें तब आप देखेंगे तो ये आता है एक साल में 40.3 और पांच साल में 16.7%। अब कुल मिलाकर के इन सब रिटर्न्स का क्या मतलब हुआ? देखिए, रिटर्न के लिहाज से Nifty 500 और BSE 500 ऑलमोस्ट सेम ही है और इन दोनों में बहुत ही कम अंतर है। वहीं पर अगर फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के रिटर्न्स को भी साथ लेकर के देखा जाए तब Nifty 500 और BSE 500 का रिटर्न्स काफी कुछ सिमिलर या फ्लेक्सी कैप से थोड़ा अधिक ही दिख रहा है। अब आपके फाइनल डिसीजन के लिए हम लोग ETF के वॉल्यूम और वॉलेटिलिटी फैक्टर का एक कंपैरिजन करते हैं। तो देखिए, अगर एवरेज ट्रेडिंग वॉल्यूम देखा जाए तब Motilal Oswal Nifty 500 ETF का एवरेज ट्रेडिंग वॉल्यूम आ रहा है लगभग डेढ़ से दो लाख और वहीं ICICI prudential BSE 500 ETF का एवरेज ट्रेडिंग वॉल्यूम आ रहा है लगभग एक से डेढ़ लाख। इसका मतलब दोनों ही ETF में ठीक ठाक वॉल्यूम आ रहा है, जिसे खराब तो नहीं कह सकते पर बहुत अच्छा भी नहीं कह सकते। अब अगर आप बीटा और स्टैंडर्ड डेविएशन को देखेंगे तब BSE 500 का अधिक है और जाहिर सी बात है इसमें Nifty 500 के कंपैरिजन में वोलेटिलिटी भी थोड़ी अधिक ही है, क्योंकि इसमें स्मॉल कैप का वेटेज थोड़ा सा अधिक होता है। अब एक्सपेंस रेशियो भी देखिए कि Motilal Oswal Nifty 500 ETF का expense ratio ICICI Prudential S&P BSE 500 से थोड़ा सा कम ही है। तो आपको क्या लगता है कि आप Nifty 500 और BSE 500 ETF में से किसमें इन्वेस्ट करना चाहेंगे? हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वैसे ये दोनों इंडेक्स काफी सेफ भी हैं और Nifty 50 से अधिक रिटर्न्स भी देते हैं, क्योंकि इनका स्टॉक सिलेक्शन ही ऐसा है। अगर आप समझना चाहते हैं कि कैसे Nifty 50 Index के स्टॉक सेलेक्ट किए जाते हैं तब देखें यह वीडियो।